Books That Speak में आप सभी का स्वागत है। क्या आपको कार पसंद है या डायनासोर या उनके बारे में पढ़ना अच्छा लगता है? क्या आपका मन कुछ जानने का करता है या आपके पास कोई सुझाव है? क्या आपको अच्छा लगेगा अगर इनके बारे में आपको कोई पढ़कर सुनाए या आप किसी कोने में अकेले बैठकर पढ़ना चाहते हैं? आइए हमारे पुस्तकालय में आपका स्वागत है। Original story our library by Pratham Books. कहानी लिखी है Raviraj Shetty, चित्रांकन Deepa Balsavar, हिंदी में अनुवाद Suman Bajpai. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. हर सुबह जैसे ही पुस्तकालय खुलता है, ईशान सनसनाता हुआ घुसता है और एक कोने में जाकर बैठ जाता है। वो जानना चाहता है कि आखिर पेड़ एक दूसरे से क्या बातें करते हैं। अपने साथ कई खिलौना कारें लिए बैठी मरियम नई पत्रिकाओं के पन्ने पलट रही है। वो सबसे तेज चलने वाली स्पोर्ट्स कार का पता लगाना चाहती है और एक रेस कार चालक बनना चाहती है, यानी कि रेस कार ड्राइवर। अबीर को बिना शब्दों वाली चित्र पुस्तकें पसंद है। शब्दों की तरह चित्र कूदते, फिसलते, उछलते और नाचते नहीं है। दिव्या अम्मा और नन्ना के साथ किताबों की छोटी सी मीनार खड़ी करती है। मीनार गिर जाती है। गिरने पर एक किताब खुल जाती है। वे उसी किताब को पढ़ने लगते हैं। स्नेहा और अब्दुल भाई जादू वाली किताबें रखने के लिए एक मेज बना रहे हैं ताकि स्कूल में होने वाले मैजिक शो की तैयारी में स्नेहा को मदद मिल सके। दोपहर में पुस्तकालय हंसी के ठहाकों, इधर-उधर की बातों और खिलौनों की झंकार से गूंज उठता है। ये कहानी पढ़ने का समय है। आज सभी एक लड़के और उसकी नानी के रोमांचक कारनामों के बारे में पढ़ रहे हैं। अमृता और कुमैल को किताबों को ठीक तरह से वापस लगाना और खराब हो गई किताबों को ठीक करना अच्छा लगता है। वे एक दिन लाइब्रेरियन बनना चाहते हैं। परमीत हमेशा अपने साथ आतिशी शीशा लाता है और परेशान सा रहता है। आखिर किताबों में इतना छोटा-छोटा क्यों लिखा होता है?
कबीर को अम्मा की पिछली समुद्र किनारे की सैर के दौरान खींची गई तस्वीरों, रेत और कंकड़ों का इस्तेमाल करके बनाई गई पुस्तक बहुत पसंद है। दो साल पहले हया खाला और प्रमिला बेन की मुलाकात एक चित्र पुस्तक प्रकाशक के यहाँ हुई थी। अब वे दोनों पक्की सहेलियाँ हैं और उंगलियों से पढ़ने वाले बच्चों के लिए किताबें बनाती है। जिस दिन जिल उदास या गुस्से में होती है, वो पुस्तकालय में अपना सारा समय पन्नों पर पड़ने वाले सूरज के प्रकाश का तमाशा देखने में बिताती है। रियान और प्रियंका दीदी ने एक अंधेरे कोने में बैठने की शांत जगह बना रखी है, जहाँ रियान टॉर्च जलाकर पढ़ता है। प्रत्येक शनिवार की शाम book club of disabled youth के सदस्य यहाँ जमा होते हैं। पुस्तकालय उस दिन घर के बने भोजन की महक, हँसी और गपशप की आवाज़ों से भर जाता है। क्या आप भी हमारे साथ शामिल होना चाहेंगे? भैया अब हमें एक कहानी सुनाने वाले हैं। कैसी लगी कहानी आपको? और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए आप Books That Speak ये YouTube और पॉडकास्टिंग चैनल पर ज़रूर आइएगा। धन्यवाद। Bye bye.